फ्रेंड्स, आप लोग भी katori cut perfect fittings blouse चाहते तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देखिए। तो चलिए इसका फिटिंग्स देख लीजिए। तो यहाँ पर आप लोग खुद ही देख सकती है कितना अच्छा से katori cut blouse का फिटिंग्स आया है। तो फ्रेंड्स, आप लोग भी मेरी जैसा perfect fitting blouse चाहते तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देखिए। आज मैं आप लोगों को पूरा स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगी कैसे आप लोग भी इस ब्लाउज के जैसा परफेक्ट फिटिंग्स पा सके। तो चलिए शुरू करते हैं किस तरीके से इस ब्लाउज को कटिंग करना है। तो मैंने यहाँ पर फैब्रिक को टू फोल्डिंग कर कर ले लिया है। तो पहले मैं यहाँ से बैक पार्ट काट करूँगी। तो जितना तक मुझे फैब्रिक चाहिए उतना तक ही लेना है। katori cut blouse cutting करने के लिए फैब्रिक 40 साइज के लिए 80 सेंटीमीटर तक फैब्रिक चाहिए। तो चलिए लंबाई तो हमेशा अपने हाइट के अनुसार लेना होता है। तो आपको जितना तक लंबाई चाहिए आप अपने हिसाब से लेना है, उसके साथ एक्स्ट्रा वन इंच ऐड कर लीजिए। तो फ्रेंड्स चलिए अभी लंबाई के मेजरमेंट लेना है। मैंने यहाँ पर फैब्रिक को टू फोल्डिंग करके ले लिया है। तो चलिए ब्लाउज का लंबाई रखूंगी। ब्लाउज यहाँ पर तैयार होगा 14 इंच तक और एक्स्ट्रा सिलाई के लिए 1 इंच। तो टोटल ब्लाउज का लंबाई यहाँ से 15 इंच तक रखूंगी। हमेशा लंबाई अपने हाइट के अनुसार ही लेना होता है। तो चलिए अभी शोल्डर का मेजरमेंट लेना है। जैसे कि यहाँ पर देखिए डीप नेक बहुत ही ज़्यादा है। मैं यहाँ से देखिए 5.5 इंच तक नहीं रखूँगी, 5 इंच से यहाँ पर दो सौ ज़्यादा रखूँगी। तो चलिए यहाँ से नेक लाइन लेना है। नेक लाइन यहाँ से मैं 2 इंच तक रखूँगी, इससे ज़्यादा नहीं लेना है। तो चलिए अब यहाँ से आर्महोल का मेजरमेंट रखूँगी। आर्महोल का मेजरमेंट यहाँ पर देखिए पौने छः इंच तक रखूँगी। तो चलिए यहाँ से बराबर कर कर ले लेना है। यहाँ से मैं 5 इंच से 2 सूत ज़्यादा रखकर यहाँ से बराबर कर कर ले लिया है। तो चलिए अभी चेस्ट का मेजरमेंट लेना है। ये ब्लाउज 38 साइज़ के हिसाब से है। मैं यहाँ पर देखिए 38 साइज़ के हिसाब से 9.5 इंच तक रखूँगी। और एक्स्ट्रा फैब्रिक आपको कितने इंच तक ऐड करना है, जैसे कि 1 इंच, 2 इंच, 1.5 इंच, इस तरीके से आप ऐड कर सकते हो। मैं यहाँ से 2 इंच तक ऐड करूँगी एक्स्ट्रा फैब्रिक। तो चलिए अभी ब्लाउज का कमर का मेजरमेंट का नाप लेना है। यहाँ से देखिए ब्लाउज का कमर का मेजरमेंट हमेशा से इससे 1 इंच कम कर कर ही लेना है। यहाँ पर जितना तक मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक रखना है मैंने उसके साथ ही ले लिया है। तो इसलिए यहाँ से 1 इंच से देखिए एक सूट ज़्यादा मिलता है, तो यहाँ से कुछ इस तरीके से मिला देना है। मिलाने के बाद देखिए हमेशा इस बात को ध्यान में रखना है। यहाँ से देखिए हाफ इंच का लगभग इस तरीके से देना है। इस तरीके से देने से आपका आर्म होल में ज़्यादा फैब्रिक नहीं रहेगा। तो चलिए अभी नेक का मेजरमेंट लेना है। तो यहाँ पर देखिए डीप नेक कितना तक लेना है। ये देखिए डीप नेक में यहाँ से 11 इंच तक लिया है। आप यहाँ पर अपने हिसाब से ले सकते हो, उससे ज़्यादा लेना है तो यहाँ पर देखिए हाफ इंच तक बढ़ा सकती हो। अगर इससे ज़्यादा लेगा तो क्या होगा, उस टाइम पे आपका शोल्डर गिरने लगेगा। तो चलिए यहाँ से 5.5 इंच तक बैक साइड का डार्ट का मेजरमेंट लेना है, जैसे कि टाक्स इसको कितना इंच तक उठाना है, यहाँ से भी मैं 5.5 इंच तक उठाकर सिलाई करूंगी। और दोनों साइड की तरफ से हाफ इंच हाफ इंच का कुछ इस तरीके से मिलाकर देना है। और सिलाई करने के टाइम में 2 फोल्डिंग में हाफ इंच लेकर सिलाई करना है। तो इसलिए यहाँ पर कटिंग कर लेना है।
तो blouse cutting करते समय हमेशा छोटी छोटी बात को ध्यान में रखकर काट करना है। अगर आपका ब्लाउज हर छोटी छोटी बात को ध्यान में रखकर काट नहीं करने से आप ब्लाउज को सिलाई करने के टाइम में आपका ब्लाउज अच्छे से इसका फिटिंग्स नहीं होगा, तो कई जगह में भी आपको थोड़ा समस्या देखने के लिए मिलेगा। तो इसलिए blouse cutting में हर छोटी छोटी बात को ध्यान में रखकर काट करना है। तो चलिए यहाँ से देखिए, आप नेक को यहाँ पर कोई भी नेक डिजाइन बना सकते हो, आप अपने हिसाब से काट करना है। मैं यहाँ पर डायरेक्ट फैब्रिक में ही काट करूँगी और सिलाई यहाँ पर देखिए डायरेक्ट फैब्रिक में ही होगा। तो फ्रेंड्स, आप लोग भी यहाँ पर डायरेक्ट फैब्रिक कटिंग करना चाहते हैं तो मैं यहाँ पर जिस तरीके से आप लोगों को कटिंग करने का तरीका बता रही हूँ, आप उसी तरीके से फॉलो कीजिए। आपका ब्लाउज भी मेरा जैसा ही परफेक्ट फिटिंग्स होगा। आप लोग इसका फिटिंग्स तो देखा ही होगा कितना अच्छे से इस ब्लाउज का फिटिंग्स आया है। बैक पार्ट का कटिंग पूरा पूरी कंप्लीट है। तो चलिए अभी फ्रंट साइड काट करने के लिए फिर से फैब्रिक को टू फोल्डिंग कर कर लेना है। तो देखिए, हाँ, एक बात हमेशा ध्यान में रखना है, बैक पार्ट से फ्रंट साइड की तरफ से एक्स्ट्रा फैब्रिक टू इंच नहीं तो वन पॉइंट फाइव इंच तक लेकर हमेशा ज़्यादा रखकर फोल्डिंग करना है। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से ज़्यादा रखकर फोल्डिंग नहीं करने से क्या होगा, आपका ब्लाउज फ्रंट साइड की तरफ से बहुत ही छोटा हो जाएगा, तो उस टाइम पर आपको पहनने के बाद अच्छा नहीं लगेगा। तो सबसे पहले देखिए, बैक पार्ट के हिसाब से यहाँ से इस तरीके से निशाना लगा दिया जाएगा। इस तरीके से निशाना लगाने से फ्रंट साइड काट करने में बहुत ही ईजी होता है। तो चलिए इस पार्ट को साइड की तरफ से उठाकर रख दूंगी। मैंने यहाँ से बराबर कर कर ले लिया है। तो चलिए अभी फ्रंट साइड की तरफ से हाफ इंच का लगभग देखिए, ज़्यादा नहीं, थोड़ा इस तरीके से मिलाना है। मैंने यहाँ पर मिला दिया है। तो चलिए यहाँ से सेवन इंच का नेक रखूंगी और सिक्स इंच में और एक निशाना दूंगी। तो चलिए यहाँ से बराबर कर कर देना है। तो चलिए अभी यहाँ से इस तरीके से बराबर कर कर देना है। देने के बाद देखिए नेक डीप का चौड़ा लेना है। तो नेक डीप का चौड़ा मैं यहाँ से 3.5 इंच तक रखूँगी। फिर चलिए यहाँ से इसको राउंड नेक का शेप लगाऊंगी। आप इसको किस तरीके से शेप लगाना है आप अपने हिसाब से लगा सकती हो। जैसे कि यहाँ पर देखिए मैं जिस तरीके से लगा रही हूँ ये नॉर्मल राउंड होगा और आपको तो और भी ज़्यादा राउंड चाहिए तो अंदर के तरफ से शेप देना है। फिर चलिए katori का measurement लेने के लिए सबसे पहले बस पॉइंट का measurement लेना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ से बस पॉइंट 10.5 इंच तक आता है और सिलाई के लिए हाफ इंच, तो टोटल 11 इंच का बस पॉइंट मिलता है। तो चलिए अभी यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक ज़्यादा लेना है, चाहो तो आप यहाँ पर 2 इंच भी ले सकती हो। मैं यहाँ से 1.5 इंच तक रखूँगी। अगर आपका साइज ज़्यादा हैवी होने से उस टाइम पे क्या करना है, आप यहाँ पर 1.5 इंच तक नहीं लेना है, 2 इंच तक लेना है। तो चलिए यहाँ से देखिए कितना इंच तक लेना है। ये जो मैंने सिक्स इंच का measurement दिया है नेक का साइड की तरफ से, उसी के साथ यहाँ पर बराबर मिलाते हुए ये बीस का पॉइंट लगाना है। ये देखिए ये आर्म होल का बीस का पॉइंट है, ये 2.5 इंच तक आता है और ये देखिए इतना तक आता है।
तो चलिए katori का मेजरमेंट लेने से पहले यहाँ से सबसे पहले लूँगी, यहाँ से सिक्स इंच का लगभग रखूँगी। यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा रखने से भी कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए पहले चाहो तो आप यहाँ से इस तरीके से हाफ इंच तक छोड़ देना है और यहाँ से देखिए जितना तक आता है फोर पॉइंट फाइव इंच तक लेना है। तो देखिए और जितना इसमें मिला है ये पूरा का पूरा katori का मेजरमेंट हो गया है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकती है एट इंच तक मिलता है। फिर चलिए यहाँ से इस मेजरमेंट को हाफ कर कर ले लूँगी। उसके बाद यहाँ से वन इंच का लगभग उठाना है, यहाँ से वन इंच का लगभग और इस साइड से भी वन इंच का लगभग। फिर चलिए यहाँ से इस पॉइंट को मिला दूंगी, जहाँ से katori को हाफ किया है वहाँ से मिलाना है। फिर इसको भी यहाँ से मिला देना है। ये देखिए बिल्कुल बराबर है। अगर बराबर नहीं होने से फिर से यहाँ पर मेजरमेंट लेना है। यहाँ पर 2.5 इंच से कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। तो चलिए यहाँ से 4.5 इंच तक रखूँगी, इसको सीधा कर कर लेना है। उसके बाद यहाँ से देखिए हमेशा पहले की तरह ही हाफ इंच तक डाउन करना है और इस साइड से देखिए 1.5 इंच तक डाउन करूंगी। फिर जहाँ से katori को हाफ किया है वहाँ से इस तरीके से देना है। देने के बाद देखिए इस साइड से फोर इंच तक बराबर है और इस साइड से देखिए 2.5 इंच तक रखूंगी। फिर इसको देखिए हल्का इस तरीके से त्रिशा मिला कर देना है। देने के बाद देखिए इस पॉइंट को भी मिला देना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फ्रंट साइड पूरा पूरी कंप्लीट है। तो मैं यहाँ पर जिस तरीके से आप लोगों को कटिंग करने का सही तरीका बता रही हूँ, आप लोग भी ठीक उसी तरीके से कटिंग कीजिए, आपका ब्लाउज भी मेरा जैसा ही अच्छा फिटिंग्स होगा।
उसके बाद चलिए स्लीव काट करने के लिए यहाँ पर फैब्रिक को मैंने टू फोल्डिंग कर कर लिया है। तो चलिए और एक फोल्डिंग कर कर टोटल फोर फोल्डिंग कर कर ले लिया है। इसमें जितना तक फैब्रिक है उसी के हिसाब से मैं यहाँ पर स्लीव का लंबाई रखूंगी। यहाँ पर देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक के साथ यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एट इंच तक मिला है। स्लीव होगा 5.5 इंच तक और एक्स्ट्रा फैब्रिक 1.5 इंच तक लिया है। तो यहाँ पर देखिए सिक्स इंच तक लिया है और एक्स्ट्रा फैब्रिक यहाँ से टू इंच तक रखूँगी। फिर चलिए इस साइड से कितने इंच तक लेना है, इस साइड से देखिए फोर इंच तक भी ले सकती हो, चाहे तो कटिंग का टाइम है और हाफ इंच तक यहाँ पर काट कर लूँगी। यहाँ पर फिलहाल मैंने फोर इंच तक ले लिया है। फिर यहाँ से देखिए कुछ इस तरीके से मिला देना है, इतना तक मिला दिया है। और मैं यहाँ पर थोड़ा एक्स्ट्रा ज़्यादा कर कर ले लिया है, जैसे कि हाफ इंच से थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पर स्लीव को लिया है। फिटिंग्स करने के बाद जैसे कि इसको काट कर लूँगी। स्लीव का मेजरमेंट कैसे लेना है, बैक पार्ट का स्लीव में जितना इंच तक आता है उसी को देखिए घुमाकर मेजरमेंट करने के बाद जितना भी आता है उसी के हिसाब से लेना है। तो चलिए अभी योक पट्टी के मेजरमेंट लेना है। योक पट्टी को भी बैक पार्ट का कमर का मेजरमेंट के हिसाब से ही लेना है। बैक पार्ट का कमर का मेजरमेंट में जितना इंच तक मिलता है उसी के हिसाब से रखूंगी। मैं यहाँ पर टेन पॉइंट फाइव इंच तक मिला है तो उसी के हिसाब से मैं यहाँ पर लूँगी। फ्रंट साइड की तरफ से योक पट्टी के लिए अलग से पट्टी काट नहीं करूंगी, एक साथ काट करूंगी। तो मैं यहाँ से सिक्स पॉइंट फाइव इंच तक रखूंगी। अगर एक साथ काट नहीं करने से यहाँ से वन इंच माइनस कर देना है। बहुत लोगों ने मुझे कमेंट किया है यहाँ पर कितने इंच तक लेना है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बीच में से मैंने फाइव पॉइंट फाइव इंच तक लिया है और इस साइड की तरफ से मैं यहाँ पर देखिए सिक्स इंच तक लिया है। तो कौन सा साइड से सिक्स इंच लिया है, जहाँ अभी मैं कटिंग कर रही हूँ उसी साइड की तरफ से सिक्स इंच लिया है और मिडल से फाइव पॉइंट फाइव इंच और इस जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक साइड की तरफ से ज़्यादा है उसी साइड की तरफ से सिक्स पॉइंट फाइव इंच तक लिया है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैं बहुत इजी तरीके से फोर्टी साइज katori cut blouse cutting करने का सही तरीका आप लोगों को बताया है। तो फ्रेंड्स आप भी इसी मेजरमेंट के हिसाब से कटिंग कीजिए, आपका ब्लाउज भी मेरा जैसा ही परफेक्ट फिटिंग्स होगा। तो इसके सिलाई का वीडियो आप लोग बहुत जल्द मिल जाएगा। तो वीडियो पसंद आने से वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.